आप देख रहे हैं MNS NEWS, सच जरूरी है।
नमस्कार दर्शकों, यह है एमएनएस न्यूज नेटवर्क और आप देख रहे हैं MNS NEWS TV. मैं हूं आपके साथ सेजल। तो आइए देखते हैं आज के कुछ खास खबरें। एक नजर डालते हैं आज के हेडलाइंस की ओर। अखिलेश यादव पर बसपा सुप्रीमो का पलटवार, कहा-पहले उन्हें अपने गिरबान में झांक कर देख लेना चाहिए। प्राण प्रतिष्ठा से पहले शिवपाल यादव का बड़ा बयान, बोले प्रचार ऐसा हो रहा है कि जैसे भगवान राम। बिहार के मंत्री अशोक चौधरी ने लगाया आरोप, राम मंदिर के नाम पर राजनीति की जा रही है। आइए देखते हैं खबरें विस्तार से। अखिलेश यादव पर बसपा सुप्रीमो का पलटवार, कहा-पहले उन्हें अपने गिरबान में झांक कर देख लेना चाहिए। समाजवादी पार्टी के अध्यक्ष अखिलेश यादव के बयान पर बसपा सुप्रीमो मायावती ने पलटवार किया है। उन्होंने कहा कि तंज कसने से पहले उन्हें अपने गिरबान में झांक कर जरूर देखना चाहिए कि उनका दामन भाजपा को बढ़ाने व उसके मेलजोल के मामले में कितना दागदार है। दरअसल अखिलेश यादव ने बसपा सुप्रीमो को गठबंधन में शामिल करने के सवाल पर कहा था कि उनकी गारंटी कौन लेगा। बसपा सुप्रीमो मायावती ने एक्स पर लिखा कि अपनी व अपनी सरकार की खासकर दलित विरोधी रही आदतों, नीतियों एवं कार्यशैली आदि से मजबूर सपा प्रमुख द्वारा बीएसपी पर अनर्गल तंज कसने से पहले उन्हें अपने गिरबान में झांक कर जरूर देखना चाहिए। आइए बढ़ते हैं अगली खबर की ओर। प्राण प्रतिष्ठा से पहले शिवपाल यादव का बड़ा बयान, बोले प्रचार ऐसा हो रहा है जैसे भगवान राम। सैफई के ग्राम मुचेहरा में कंबल वितरण समारोह में संबोधित करते हुए सपा के राष्ट्रीय महासचिव शिवपाल सिंह यादव ने कहा कि भगवान राम केवल भाजपा के ही नहीं सभी के हैं, लेकिन प्रचार ऐसा हो रहा है जैसे भगवान राम केवल भाजपा के हैं। भाजपा को मंदिर के अलावा कुछ नहीं दिखाई दे रहा। हम सभी लोग भगवान श्री राम को मानते हैं। हमें तो लगता है कि सबसे अधिक गरीब, बिछड़े, दलित व उपेक्षित लोग भगवान राम को मानते हैं। जो इतने पैसे वाले लोग हैं वह दिन में एक बार भी भगवान का नाम नहीं लेते। आइए बढ़ते अगली खबर की ओर। बिहार के मंत्री अशोक चौधरी ने लगाया आरोप, राम मंदिर के नाम पर राजनीति की जा रही है। बिहार के मंत्री अशोक चौधरी ने शनिवार को आरोप लगाया कि राम मंदिर के नाम पर देश में राजनीति की जा रही है। झारखंड में जनता दल यूनाइटेड के प्रदेश मामलों के प्रभारी चौधरी ने कहा कि फिलहाल महंगाई और बेरोजगारी देश में सबसे बड़ी समस्याएं हैं। संवाददाता के अनुसार बिहार के भवन निर्माण मंत्री चौधरी ने कहा, कुछ लोग अपने फायदे के लिए भगवान राम का पेटेंट करा लेना चाहते हैं। अच्छा है कि भगवान राम का मंदिर बन रहा है, लेकिन उस पर राजनीति करना अच्छी नहीं है। अब आप हमारे चैनल को आपके मोबाइल पर भी देख सकते हैं। मोबाइल ऐप पर देखने के लिए प्ले स्टोर से MNS NEWS TV app से डाउनलोड करें। इंस्टा, हाइक, ट्विटर, कुक, फेसबुक और कई सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर हमारा चैनल उपलब्ध है। आप इसे यूट्यूब पर भी देख सकते हैं, आप इसे लाइव भी देख सकते हैं W W W dot M N S news T V dot com पर। अब वक्त हो चला दर्शकों ब्रेक का। ब्रेक से लौटने के बाद देखिएगा देश और दुनिया की तमाम बड़ी खबरें। बने रहिए MNS NEWS TV पर। नमस्कार।
ये है MNS न्यूज नेटवर्क और आप देख रहे हैं MNS NEWS.